नमस्कार दोस्तों, मारे अधियाना यूटूब जन्नेल में आप सभी का स्वावत है, मैं आज उबस्थी दूँ कनीना में बारतिये जन्ता पार्टी लोकसभा मेंदरगट विवानी के ओफिस पर, और यहां मेरे साथ मोजूद है बारतिये जन्ता पार्टी के समर्थत, आज जानते हैं कि इनमें लोकसभा एलेक्षन को लेकर कितना जोस है, इनकी क्या तैयारिया है, कैसे लगे हुए हैं ये बारतिये जन्ता पार्टी के मेंदरगट विवाने लोकसभा के उमीदवार को जिताने के लिए, किस तरीके से ग्राउंड सतर पर यह कार्ये कर रहे हैं, त जोगेंदर जी, मैं आपके चैनल के लादम से आपके दर्शकों को भी रापको धन्यवाद देना चाहता हूं, जो आप अमारे बीच में आए, और मैं इस परसंड का जबाब यह है, ये लोगों का बरम्धार है, जोगों का बहर्म्धार बहर्त द्रस्कों का जवाब यह है कॉंग्रेस का नीचे नीचे बिल्कुल कवर हो जाएगी उसे ज्यादा कोई शिटाने नहीं दोस्तों के पास कंडिडेट ही नहीं कोई टिकेट लेने वाला नहीं था जब रजस्ती नेताओं को टिकेट दे गई कॉंग्रेस का कोई वर्चे नहीं कोई अधान मंतरी का चेहरा है दूसरी आपको बताए दूब को उबी शिया खिलाब हो रही है वो हमारे मुसलमानों को देना चाहती है था हमारे वी शिया खाटके आप बताईए को अब्रस का रज़ी गएगी हमाने तो समझता नहीं है तो उसने कहीना कहीन फाइट में आके और जिस तरह जिस मार्जन से पिछली बार जो बीजेपी पर्ताशी ने जीत आसिन की थी वो कहीना कहीन बहुत कम होती नजर आ रहे है उसका रीजन आप क्या बताना चाहेंगा बती पर्ताशी पाफ इसका मैं आपको एक बताता हूं हीरवाल का ठीक विजदान सिंग जी लोकल चेतर महिदरगट से विधायक हैं लेकिन हीरवाल में एक ही चेरा है उह है राव इंजर जीत उससे आगे कोई चेरा नहीं है नेता काफी है हमारे चेतर में हर विदान सबाब हमारे बाजबा में नेता है यादव नेता है हमारे बहुत अच्य अच्य बड़े बड़े नेता है लेकिन चेरा अगर आहिरवाल का देखोगे न तो चेरे हमारे पास या तो राव इंजर जीत या रांदरा सर्मा दो ही चेरे ऐसे हैं जिनके बल पर हम इतने मजबूत हैं दक्ष रोतक और भिवाणी मेहंदरकट और खुद गुडगावा चारों पर ही उनका जादू तल रहा है तो फिर एक लोग सबा के अंदर चार कारे करम वे राविंदर जीत सिंगे लेकिन चारों के चारों कारे करम सिर्फ एक विदान सबा में वो क्यों बाकी कि तीन विदान सबा इससे क्या मान सकते हैं कि या तो एक लोग सबा में उनका परवाव है एक विदान सबा में चारी या फिर उनको लगता है कि अटेली विदान सबा कई ना कई पिछड़ती नजर आ रही है ऐसा कुछ रही है योगेंदर जी उनका अपना खुद का वो है वो हमने पार्टी के प्रोटोकोल के हिसाब से लगाए है जैसे कि महंदरगर था महंदरगर विदान सबा में हमारे मोदी जी की मोदी जी की वो रेली रखियत है इसकी तो इसलिए पार्टी के प्रोटोकोल के हिसाब से जहां से पार्टी टै करती है अगर किसको कहा जाना है और अटेली विदान काफू मार्जन कि जunoग करृट तो ये इस भी ज़ए रखती के जिए कि अब रखल यह सब्सक्त अब बीदान न करतार है हमने ज़से जाएना तो साहब को गड़्योन कर देखि हम सबसे में हैं 2115 कर देखो हर बार मारजन बढ़ता है अगी वार मैं आप क्या कहना चाहेंगे एटेली विदान सभा से बीजेपी परतियासी को कितने क्या वोट मिल सकते हैं क्योंकि मेंदरगड विदान सभा और अटेली विदान सभा ये दोनों ऐसी बता ही जा रहें कि राव दाजिंग जो कोंग्रेस परतियासी है वो कही ना कहीं लीड करते नजर आ रहें? नहीं, ऐसा कुछ नहीं देखने में आया है पिछली बार से भी ज़्यादा वोटों से बीजेपी का अंडिडेट मेंदरगड़ग अटेली विदान सभा से जितेगा इसमें कोई सब्सक्राइए क्या लगता है? ग्राउंड सेतर पर आप जा रहे हैं, इलेक्शन के टाइम पर जो गोट रहे हैं, वो क्या कहता है नजर आ रहा है गाउं में कि हम किस वो बीजेपी को किस वज़े से बोट दे? मोदी ने देश के अंबर इतना विकास किया है, इतना मतलों सम्मान बढ़ा है, कि देश का नोज़वान, बुड़ा, बच्चा कोई भी हो एक ही नाम मोदी का है, और मोदी के चेरे पर ही देश भोट दे रहा है, हमारे जो पुराने साती कही बात होती है, तो कांग्रेश व मोदी के काम को देख करके BJP को बोड़ते हैं, आप यूथ हैं, और अभी BJP के साथ जुड़े हो हैं, तो क्या लगता है कि आपके अपने लेवल पे जब गाओं के अंदर जाते हैं, जो यूथ है, कही ना कही जो वीपक्सी पार्टिया है, उनका मुद्दा है कि रोजगार नहीं दिया जा रहा है, तो यूथ को तो रोजगार है चाहिए, तो आपको क्या लगता है, गाओं में आप जा रहे हैं, तो किस तरीके से यूथ का रेस्पंस में रहे हैं? नितला विक्सित भालत विक्सित हर्याना, उसके तरद पेकारी हो रहे हैं, समान कारी हो रहे हैं, बच्चे भी लग रहे हैं, और तयारिया भी कर रहे हैं बच्चे और भी, ये कोई बात नहीं कि नहीं लगे हैं, हर गाओं में जाके कूछों गुंते हैं, बच्चे लगे ह किसी कोई शिपार्ष नहीं हमारे युवाव में जोश है हर गाव में बच्चे लगें किसी नेता के पास जाने की शिपार्ष के जुरूती है यह इतनी बढ़ियस की जो लगाई है यह तो एक ही जिले के मुखमंतरी बनते हैं तो तक्षोनी पत्जाजर उसे आगे बढ़ते ह लोग सबाव के अंदर अटेली और मेंदरगड विदान सबाव लेके ऐसा है योगें बढ़ाई हमारा अटेली हलके में जितना विकास विजयती सरकार में हुआ है इतना आज तक कभी नहीं हुआ पिछली योजना में जब एंजी संतोष यादव ती डिप्टी स्पिकर रुष्ट हमारे दोदों माविद्याले आई टी आई हर तरफ गाव में जो आज अटेली गया केली में जो देखोगे तो व विकास की पूरी गंगाशी बह रही है मैं विकास के मुद्देगु पर लोग देखके इसके बोड़ देंगे इसको तो फिर यह आवाज बनी हुए है मिपक्षपार्टी की इसको पर बन रही कहां बन रही कि एक कंडिडेट है कंडिडेट पहले जाट लेंड का होता रव क लाज एक आए लग अजयुन आए तो अंहीं आछश से लड़ रहे है पास थाष्ळा बात करें तो जिए जनकी भी लिस्ट मेरे पास आई है जो स्टार पचल कर विद कि अंहीं आपक शुच मांआरट में जिखने इसंटार जिखना अडर्ट के दो आदें हैं स्क्रेस तार परदान मंद्री के कंडिडेट गर्षी तो है पहले रेवाडी फिर पल्ली और उन्होंने फिर कामे पल्ली ने आ रहा हूं बाबा जारामदास की भूमी से और आप देखना तो इस तारीक को आप यहां लोग नहीं जन्चलाब उमड़ेगा बहुंद में रावनद में रावन शमय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवादी यहां बाबादी के लिए आप आया मारा बादी